सो राधे राधे फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको nidhivan का एक छोटा सा टूर देने वाला हूँ। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं इस पतली सी रास्ते से जा रहा हूँ। ये कितना सुंदर बना रखा है, दोनों तरफ बांस के डंडों को काट कर कितना अच्छे से उसको घेरा लगा रखा है ताकि आप उस पर ना जा सकें, या क्योंकि यहाँ के क्योंकि यहाँ पे कई सारे बंदर भी है, इसलिए इनको इस तरह से बनाया जा बनाया गया है। तो आप देखते चलिए दोस्तों, काफ़ी अच्छा नज़ारा है यहाँ पे। और यहाँ पे ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण रात में गोपियों के संग रासलीला करने के लिए आते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे कई सारे तुलसी के पौधे हैं और भी अनेकों तरह के पौधे हैं। तो देखिए, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको nidhivan का पूरा ब्लॉग दे सकूँ, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो ये देखिए, हम एक मंदिर की तरफ आ गए हैं। आप प्रणाम कीजिए और राधे राधे बोलिए, जय राधे। तो हम आगे बढ़ बढ़ चुके हैं। तो अब आप देख रहे होंगे कि ऊपर से भी घे, घेरा की तरह कर रखा है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप जूते या चप्पल पहन के नहीं आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे भगवान स्वयं यहाँ पे आते हैं, इसलिए यहाँ पे उनका द्वार है। तो आप जूते चप्पल बाहर लॉकर रूम में जमा कराइए, वो आपसे एक या दो रुपये लेंगे। तो चलिए हम फिलहाल अभी चलते हैं आगे, देखते हैं, और आप भी बने रहिए वीडियो को। और मैं आपको अभी दर्शन कराता हूँ, क्योंकि सुबह का टाइम हो रहा है तो अभी आरती भी हो रहा है। तो देखिए कितनी लंबी कतारें लगी हैं भक्तों की। कई भक्त यहाँ पे दर्शन के लिए आते हैं। मुझे भी दोस्तों काफ़ी मन था यहाँ पे आने का, तो मैं भी सुबह के समय यहाँ पे आ गया। तो भीड़ तो दोस्तों कई बहुत ही ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। ये देखिए भीड़ कितना है। तो आप जो है अपने फ़ोन का ध्यान रखिए, जो भी आपके पास है कैमरा फ़ोन, उसका आप स्वयं ध्यान रखिए, क्योंकि चोरी भी हो सकती है। तो कृपया इन सब से बचकर रहिए। तो लाइन ज़्यादा होने की वजह से मुझे टाइम लग रहा था। तो अब हम आ चुके हैं फ़िलहाल एक मंदिर के अंदर, जहाँ हम दर्शन करेंगे भगवान श्री कृष्ण का।
तो यहाँ पे मुझसे कैमरा बंद करने के लिए बोला गया था, मैं इसमें कैमरा बंद कर लिया था। तो आप भी इससे सतर्क होकर रहिएगा, क्योंकि अगर आपको उसने वीडियो रिकॉर्डिंग या फ़ोटो खींचते हुए देख लिया सिक्योरिटी गार्ड वालों ने, तो आपको वो फ़ोन ले लेंगे, तो आपका फ़ोन ले लेंगे वो। तो अभी आपने देखा होगा कि यहाँ पे बंदर गए हैं, ये देखिए ये बंदर, तो यहाँ पे कई सारे बंदर हैं, तो आप इनसे भी सतर्क होकर रहिए क्योंकि ये भी आपका फ़ोन छीन लेंगे। तो मैं काफ़ी सतर्क होकर यहाँ पे वीडियो बना रहा था। ये देखिए दोस्तों कितना सुंदर पेड़ है, कितना अद्भुत अलौकिक पेड़ है ये देखिए दोस्तों। और यहाँ पे आप जो ऐसा जैसा कि आपने देखा होगा अभी बोर्ड में कि यहाँ पे आप पौधे के ऊपर या फिर तुलसी माता के ऊपर सिंदूर नहीं डाल सकते हैं, ना ही आप तुलसी माता के पत्तों को तोड़ सकते हैं, तो कृपया ऐसा ना करें। ये देखिए एक बंदर आपने देखा अभी बैठा हुआ। दोस्तों मुझे माफ़ कीजिएगा क्योंकि मुझे थोड़ा सर्दी हो रखा है, इसलिए मैं मेरी आवाज़ अटक अटक के आ रही होगी, तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। तो अब हम यहाँ पे आ, आ चुके हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे काफ़ी मुझे आनंद मिल, मिला, क्योंकि यहाँ पे देखिए जैसा कि देख सकते हैं जितने भी भक्त लोग हैं सब यहाँ पे नाचते हैं, भगवान के भजन चलते रहते हैं और ये लोग नाचते हैं यहाँ पे। तो मैंने भी अपना नाचा, मैंने भी खूब इंजॉय किया। यहाँ पे आपको शर्माना नहीं है कि मुझे नाचना आता है या नहीं आता है, आपको जैसा भी आता है आप उस तरह से कीजिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभी हो रहा था सुबह का टाइम, तो मैंने जमकर नाचा और इससे मुझे गर्मी भी मिल गई शरीर के अंदर। तो काफ़ी भक्त लोग हैं यहाँ पे जो कि काफ़ी आनंद आनंदित हो गए हैं यहाँ पे। ये देखिए दोस्तों किस तरह से लोग नाच रहे हैं, बच्चे भी नाचते हैं, बड़े बुजुर्ग भी नाचते हैं। ये देखिए भगवान के दर्शन कीजिए आप। यहाँ पे आने के बाद मुझे एक अलग ही एक्सपीरियंस हुआ, काफ़ी अच्छा लगा मुझे यहाँ पे, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। तो आप भी यहाँ पे आके ज़रूर नाचिएगा, शर्माना की बात नहीं है आपको। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, सभी लोग नाच रहे हैं, सभी भक्त लोग कितने खुश हैं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।